Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं आलू और परवल की सब्जी बनाई हूँ। खाने में बहुत ही टेस्टी है। मैं इसे बिना लहसुन प्याज डाले बनाई हूँ। घर में पूजा पाठ हो या फिर कोई व्रत त्योहार हो तब आप इस सब्जी को बनाएं और इस चटपटी सब्जी को खाकर आपका मन खुश हो जाएगा और जो मेहमान घर में आएंगे वो आपकी तारीफ़ किए बिना रह नहीं पाएंगे। बिना लहसुन प्याज डाले इसकी ग्रेवी देखिए कितनी अच्छी मिलीजुली बनी है। तो मैं इसे स्टेप बाय स्टेप बनाना बताऊंगी। तो चलिए बिना देर किए हुए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। तो सब्जी बनाने के लिए परवल को मैं इस तरह से काट ली हूँ। वैसे आप अपने पसंद का शेप इसे दे सकते हैं। तो परवल को इस तरह से नाइफ से स्क्रैच करें। इसके बाद इसे धो लें। परवल को अच्छे से धोने के बाद बीच से दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है और इसके बाद इसे तीन चौथाई तक काट लेना है, इसे अलग नहीं करना है। इस तरह से काटने से क्या होगा कि मसालों का फ्लेवर परवल में अंदर तक जाएगा और परवल सब्जी बनाने टाइम पे बहुत ज़्यादा गलेगा भी नहीं। तो ये तैयार है। और सब्जी में डालने के लिए आलू को मैं बॉयल करके छील कर काट के रखी हूँ। छोटे छोटे साइज़ के आलू थे इसलिए दो पार्ट में डिवाइड की हूँ। एक छोटू सा आलू रख दी हूँ समूचा। और बॉयल किए हुए आलू में से दो तीन आलू को अलग रख लें। आगे वीडियो में बताऊंगी इसे अलग क्यों रखी हूँ। और अब सब्जी बनाने के पहले मसाला तैयार कर लें। कुछ तैयारियां करके सब्जी बनाएंगे तो सही में सब्जी टेस्टी बनेगा। तो दो टमाटर को मैं इस तरह से काट कर ग्राइंडर जार में डाली हूँ। अदरक, हरी मिर्च, जीरा और काली मिर्च डालूंगी। मैं सभी इंग्रेडिएंट और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, तो उसे ज़रूर से चेक कर लें। इसे अच्छे से पीस लें। पीसने के बाद ये देखिए मसाला तैयार हो गया है। तो अब गैस की ओर चलें। गैस पर पैन रखें, उसमें तेल डालकर इसे अच्छे से गर्म कर लें। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाए फ्लेम को लो पे रख के काट कर रखे हुए परवल इसमें डाल लें। इसके बाद फ्लेम को मीडियम पे कर लें और कुछ कुछ देर पर चलाते हुए परवल को गोल्डन होने तक भुनना है। तो इसे इस तरह से चलाते हुए भुनें। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और ये देखिए परवल तैयार हो गया है। तो फ्लेम को लो पे कर लें और इसे निकाल लें। और पैन में बचे हुए तेल में आलू को डालकर उसे भी मीडियम फ्लेम पे गोल्डन करके निकाल लेना है। और आलू को निकालने के बाद पैन में थोड़ा सा तेल डालें। फ्लेम को एकदम लो पे रखें, पैन बहुत ज़्यादा गर्म ना करें। इसमें जीरा, काली मिर्च, तेज़पत्ता और लाल मिर्च को डालकर थोड़ा पकने दें। और जैसे ही जीरा क्रैकल हो जाए इसमें सूखे मसाले ऐड करना है। हल्दी का पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया का पाउडर डालें। एक बार इस तरह से मिक्स करने के बाद इसमें पीस कर रखे हुए मसाले को डालकर मिला लें। और इसके बाद ग्राइंडर जार में ऑलमोस्ट वन फोर्थ कप पानी डालकर इसमें डालें।
इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अच्छे से मिलाने के बाद इसमें नमक डाल दें टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे मैं रॉक सॉल्ट डाल रही हूँ, यानी कि सेंधा नमक। इसे व्रत में बनाना है तो सेंधा नमक डालें, नहीं तो आप कोई भी नमक डाल सकते हैं। मिक्स करने के बाद ढक दें, तीन चार मिनट तक पकने दें। आप इसे बीच में एक बार चला भी सकते हैं। और चार मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए मसाले थोड़े भुने भुने दिख रहे हैं। तो अब इसमें फ्राई करके रखे हुए परवल डालें और परवल और मसालों को अब हमें साथ पकाना है तब तक जब तक मसालों से तेल ना बाहर आने लगे। तो ढक दें, लो फ्लेम पे पकाएं। बीच में इसे एक बार चला ज़रूर लें ताकि सब्जी नीचे में लगे नहीं। और पूरे पाँच से सात मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए मसालों से तेल बाहर आ रहा है और परवल भी गल गया है, यानी कि अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब इसमें फ्राई करके रखे हुए आलू डालकर इस तरह से मिक्स करें और अब इसे बिना कवर किए हुए लो फ्लेम पे हमें भुनना है ताकि आलू में भी मसालों का फ्लेवर अच्छे से चला जाए। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए इसे भून लें। और दो तीन मिनट तक आलू परवल मसालों को अच्छे से भुनने के बाद सब्जी से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये तैयार हो गया है। इस टाइम पे इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल दें। ग्रेवी की थिकनेस आप अपने टेस्ट के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। मैं इसमें पूरे डेढ़ कप पानी डाली हूँ मेजरिंग कप से। डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब वो जो बॉयल आलू हमने साइड में रखा था उसे इस तरह से क्रश करके डाल लें। इससे ग्रेवी अच्छा थिक बनेगा और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो मिक्स करके इसे कवर कर दें, पहला बॉयल आने दें। हाई फ्लेम पे बॉयल आने के बाद फ्लेम को लो पे कर दें और इसमें गरम मसाला का पाउडर डालें। और मैं यहाँ पे धनिया पत्ती का पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास फ्रेश धनिया पत्ती है तो उसे डाल लें। धनिया पत्ती का पाउडर बनाने की रेसिपी मेरे चैनल पे है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। तो इसे कवर कर दें और लो फ्लेम पे तीन चार मिनट तक पकने दें। पूरे पाँच मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए सब्जी कितना टेस्टी दिख रहा है और इसकी ग्रेवी भी ये देखिए कितना परफेक्ट बना है। तो बिना लहसुन प्याज की इतनी टेस्टी सब्जी आप एक बार मेरी तरह ज़रूर बना कर देखें, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो फ्लेम को बंद करने के बाद इसे ढक दें तीन चार मिनट के लिए। और तीन चार मिनट के बाद ये देखिए सब्जी कितना टेस्टी दिख रहा है। बिना लहसुन प्याज की इतनी टेस्टी चटपटी सब्जी, वाओ, जो भी खाएगा तारीफ़ किए बिना रह नहीं पाएगा। तो अब इसे अच्छे से सर्व कर लेना है। इस टेस्टी सब्जी को आप घर में बनाएं और आपकी सब्जी कैसी बनी ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी होती है कि आप इसे रोटी, पराठे, चावल, पुलाव किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।